भोपाल क्राइम ब्रांच द्वारा अवैध मादक पदार्थ के कारोबार में लिप्त तीन गांजा तस्कर को गिरफ्तार किया गया। तिरालीस किलो गांजा व एक मोटरसाइकिल वाहन जब्त की गई। आरोपियों से तिरालीस किलो मादक पदार्थ गांजा एवं एक मोटरसाइकिल सिटी हंड्रेड कुल कीमती तकरीबन चार लाख पचास हजार रुपए की मशरूका की जब्त। आरोपी सुनील कुचबंदिया पूर्व में एनडीपीएस एक्ट व आरोपी अर्जुन पूर्व में 25 आर्म एक्ट के प्रकरण में थाना अब्दुल्लागंज में गिरफ्तार हो चुका है। थाना क्राइम ब्रांच पुलिस भोपाल को मुखबिर के जरिए सूचना प्राप्त हुई कि अब्दुल्लागंज से दो व्यक्ति 11 मील से होकर बरई रोड नया बाईपास होकर अवैध मादक पदार्थ गांजा बाग सेवनिया गांजा सप्लाई करने जा रहे हैं। सूचना से वरिष्ठ अधिकारियों को अवगत कराया व प्राप्त निर्देशों के आधार पर बताए स्थान पर पहुंचे, जहां मुखबिर के द्वारा बताए हुले के अनुसार दो व्यक्ति आते दिखे, जिन्हें हमराह स्टाफ की मदद से घेराबंदी से रोक दिया। नाम पता पूछने पर अपना नाम दयाल उर्फ दयारा व अर्जुन उर्फ बिटौआ निवासी अब्दुल्लागंज होना बताया। सूचना से अवगत कराकर तलाश ली गई। तलाशी में दोनों व्यक्ति अवैध मादक पदार्थ गांजा रखे हुए मिले। दोनों के कब्जे से 22 किलो मादक पदार्थ गांजा तथा एक मोटरसाइकिल सिटी हंड्रेड को विधिवत जब्त किया गया। आरोपी दयाल उर्फ दयाराम तथा अर्जुन के द्वारा शंकर उर्फ शैलू निवासी बाग सेवनिया भोपाल को सप्लाई करना बताया। पूछताछ पर दोनों व्यक्तियों ने साथी सुनील निवासी अब्दुल्लागंज से मादक पदार्थ गांजा लेकर आना स्वीकार किया। दोनों आरोपी की निशानदेही पर सुनील को 11 मील चौराहे के पास पकड़ लिया गया तथा आरोपी सुनील की तलाश लेने पर कब्जे से 21 किलो अवैध मादक पदार्थ गांजा रखे हुए मिला, जिसे विधिवत जब्त कर लिया गया। आरोपी सुनील के द्वारा दयाल और अर्जुन को माल देना स्वीकार किया गया तथा शीतल निवासी अब्दुल्लागंज से खरीद कर लाना बताया गया, जो वर्तमान में फरार है। मौके पर कार्रवाई जारी है। आरोपियों से जब्त सामग्री कुछ इस प्रकार। आरोपी गणों का कृत्य धारा आठ बटा बीस एनडीपीएस एक्ट के तहत दंडनीय पाए जाने से मौके पर संपूर्ण वैधानिक कार्रवाई की जाकर तीनों आरोपियों के कब्जे से कुल तिरालीस किलो मादक पदार्थ गांजा एवं एक मोटरसाइकिल सिटी हंड्रेड कीमती तकरीबन चार लाख पचास हजार रुपए की मशरूका को विधिवत जब्त कर लिया गया है। आपराधिक रिकॉर्ड कुछ इस प्रकार। आरोपी सुनील कुचबंदिया वर्ष 2018 में एनडीपीएस एक्ट में थाना अब्दुल्लागंज में बंद हो चुका है। आरोपी अर्जुन कुचबंदिया 25 आर्म्स एक्ट के तहत दो प्रकरणों में थाना अब्दुल्लागंज में बंद हो चुका है। आरोपियों की जानकारी कुछ इस प्रकार। दयाल उर्फ दयाराम पिता पूरनलाल नायक बंजारा उम्र 29 वर्ष निवासी अर्जुन नगर वार्ड 12 प्रजापति मंदिर के पास अब्दुल्लागंज रायसेन।
अर्जुन उर्फ बिटुआ पिता नानू कुचबंदिया उम्र 22 वर्ष, निवासी अर्जुन नगर, वार्ड 11 नंबर अब्दुल्लागंज, रायसेन। सुनील कुचबंदिया उम्र 32 वर्ष, पिता अर्जुन नगर, गली 11, निवासी अब्दुल्लागंज, रायसेन। फरार आरोपी की जानकारी कुछ इस प्रकार। आरोपी शंकर उर्फ शैलू निवासी बाग सेवनिया भोपाल, शीतल निवासी अब्दुल्लागंज रायसेन। INBCN NEWS के लिए जनपद भोपाल से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।